नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चानल पे तो आज मैं आप सब के लिए लेकर रहे हूँ एक नए तरे की एक करी तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी सबसे पहले हमें एक ग्रीन मसाला ग्राइड करके लेना है जिसके लिए मैंने धनिया, फुदीना, अद्रक, लसन, प्यास, काजू, हारी मिर्च और कुछ करी पते लिए हैं इन सब को एक एक करके हम इस मिक्सर क्रेंडर में एड करेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे यह पेस्ट अगर आपको थोड़ा ठीक लगेगा तो इसमें दो से तीन चमच पानी भी आड कर सकते है क्योंकि हमें इसके लिए एक फाइन पेस्ट चाहिए यह कुछ इस तरीके से होना चाहिए ग्राइंड इस कंसिस्टनसी का तो इसे हम साइड में रख देंगे मैंने साथ से आठ बॉइल एक लिए है इसको न मैंने पहले बॉइल किया है पानी उसमें एक चमच नबाक एड किया है और इस अंडों को 10 से 12 मिनिट तक अच्छे से बॉइल करके लिए है क्योंकि हमें इस रेसिपी पे हाड बॉइल एक चाहिए तो इस अंडों को मैं दो हाफ में डिवाइड करूँगी कट करके साइड में रख दूँगी अभी एक कडाई में मैंने वन टेबल स्पून ओईल करम किया है इसमें मैंने एक बड़ा तेज पत्ता एड किया है उसी के साथ आदा चमबच हेंक एड किया है इसके बाद मैं ये सारा मज़ाला इसमें एड कर दूँगी और इस मसाले को हमें दो से तीन मिनिट तक अच्छे से फ्राय करके लेना है जब तक इसका हम तेल ना छूट जाए तो इसे अच्छे से आप कुप करके दीजेगा मीनवाइल मैंने एक पैन गरम किया है उसमें मैंने एक चमबच तेल दिया है उसी के साथ वान एक चमबच ताली मिर्च और एक चमबच धनिया बॉडर एड करी है इसमें हम ये जो हमने अंडे कट करके रखे थे इसको हम place करेंगे इस तरीके से और इसे हमें थोड़ा सा light brown color होने तक अच्छे से fry करके लेना है तो हमारे अंडे कुछ इस तरीके से दिखने चाहिए अब इसे हम side में रख देंगे अब आते हैं हमारे gravy के ओर आप देख सकते हैं थोड़ा तेल चूट रहा है gravy को इसमें हमें एक जमच धनिया और एक जमच काली मिर्च पावडर आड़ करनी है उसी के बाद हम इसमें एक कब दूद आड़ करेंगे इसके बाद हम इसकी consistency अड़ेस करने के लिए पानी आड़ करेंगे आपको आपके हिसाब से इसमें पानी आड़ कर लेना है दूद के साथ थोड़ी सी मलाई भी थी तो ये जब बॉइल होगी तब इसमें आपको थोड़ा ओईल दिखेगा अगर आप मलाई नहीं आड़ करना चाते तो आप इसे skip कर सकते हैं अब इस करी को हमें अच्छे से बॉइल करके लेना है और इसके बाद हम इसमें हमारे जो अंड़े हमने तबे पर प्राय करे थे वो सारे इसमें आड़ कर देंगे तो हमारी ग्रेवी बॉइल हो चुकी है अभी मैं अंड़े इसमें आड़ करूंगी तो ये हमारी quick and easy recipe ready हो चुकी है हम तो हमेशा normal एक करी enjoy करते है तो आप इस टाइम ये मलाई एक करी ट्राइग जरूर करना घर पे और मुझे comment section में बताना कि आपको recipe कैसी लगी तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक इस चानल को like share subscribe करना ना भूलिएगा और अपना खयात रखिएगा बाबाई